ओर्हेलोवर्ण मेरा नम् Casey स्वागत महापात्र अच्छ सा ऑगात्त वीडियो के माधिवस मुझाश करने वालיכ den इंफॉर्मेटी वीडियो होने वाला है तो आपको गारंटी देता हूं आप अगर मेरा आप अपना टाइम दे रहे हो तो मैं आपका टाइम वेश्ट नहीं करूंगा बहुत ही अच्छी अच्छी इंफॉर्मेशन मैं आपके लिए कलेट करके लाया हूं और आपके साथ में वीडियो को लाज तक देखना और अगर आपको वीडियो अच्छा लागा तो मेरे वीडियो को लाइक कर देना अपने जिसके साथ ये प्रॉड़क्ट आप शेयर करना है जाता हूं उनको शेयर कर देना और मेरे इस चानल को सब्सक्राइब कर देना बिकॉस आयम थीक से खाना भी कर पाते हैं जिसके बज़ाइब सब्सक्राइब कर देजियर टेक स्की कॉन कोम करने को मन करता है थकान महहां। उसके बाद हमें stress रहता है mental stress, physical stress, बहुत सारे stress होता है जिसके वज़े से हमारा output भी नहीं निकाल के लापते हैं उसके बाद early aging हम बहुत जल्दी अगर हमारा age है 25 पर हम 30 की उमर के 35 की दिखाए देते हैं because of some hormonal changes और वो क्यों होता, because हम ठीक से diet नहीं लेते हैं उसी के वज़े से पर आज मैं सिर्फ आपको problem बताऊंगा नहीं आपके solution लेकर आया हूँ जिसके जड़ों को use करके, स्टम को use करके एक supplement बनाया जाता है और उसी supplement का नाम है Korean red ginsing आपको ginsing हर जगे मिल जाएगा, हर जगे मिलता है और लोग भी से बहुत intake कर चाइना की बारे में अगर बताऊंगा चाइना 5000 सालों से इसी supplement को use करता है क्यों वो use करता है, यह हर body part के लिए काम करता है, हमेरे body में कुछ diseases है तो यह easily recovery करने के लिए, fastest recovery करने के लिए help करता है, सारे diseases को fight करने के लिए, हमें immunity power देता है हमें, रोगों से लडने की सक्ती हमें देता है, हर aspect of health के बनाया अगर बताऊं, यह काम करता है पर इसका knowledge हमें नहीं रहता है, because ऐसा कुछ market में अच्छा product नहीं है, पर यह मैं आपके साथ share करने की यह product आप क्यों लेंगे जैसे मैंने आपसे कहा, जैसे मैंने आपसे कहा, जैसे मैंने आपसे कहा, जिनसिंग एक plant है, और उसके जड़ों से यह supplement बनाया जाता है जो जिनसिंग होता है, जो जिनसिंग जो stem से जो बनता है, जो जिन जड़ों से बनता है, उसमें एक phytonutrient होता है जिसको कहा जाता है जिंसेनों साइड वही जो जिंसोना साइड होता है जो फाइटो न्यूट्रेंट वही जिंसोना साइड आपका हेल्प करता है आपका स्टेमिना इंक्रिस्ट करने के लिए आपका वीटेलिटी इंक्रिस्ट करने के लिए आपका मेमरी पार इंक्रिस्ट कर क्या होता है जैसे हमारे एंविर्मेंट हमेशा मलब चेंज हो रहा है कभी क्लाइमेटिक कंडिशन से अलग अलग रहा रहा है एड़ाप्ट जन है जिंसिंग में इसलिए एंविर्मेंट चेंज हो पर हमारे जो अड़ाप्ट जन उसी एंविर्मेंट को अड़ाप कर लेता है और हमारे stress को fight करने में help करता है हमारे anxiety को fight करने में help करता और हमें जो दिन भर हम जो fatigness फल होता है हमें जो थकावट feel होता है उसी को भी ये improve कर देता है मतलब आपका पुरा cure कर देता है और आगे आपको थकावट महसूस नहीं होता है अगर आप इसा regular intake करते हो और हमारे जो जिंसिंग में सबसे खासियत जो सबसे बड़ा खासियत यह है जो जिंसोना side है जो जिंसोना side है वो हमें help करता है for restorative remedy restorative remedy यानि क्या हमारे जो body में जो भी diseases हो रहे है cure करने के लिए medicines कहाते है पर अगर आप medicines के साथ अगर इससे खाते हो जो भी diseases हो जिससे आपको sugar भी है जो भी आपका disease है अगर आप जिंसिंग खाते हो जिंसोना side के वज़े से जो restorative remedy है इसका अर्थ ही है आपका जो recovery का जो time में वो घटा देता है जिसके वज़े से आपका जो भी diseases आपका हुआ हो वो जल्दी बहुत जल्दी comparatively recovery हो जाता है because of the जिंसोना side और यह हमारे mental और physical level को mental और physical performance को यह enhance करता है यह improve करता है और हमें help करता है immunity power बढ़ाने के लिए हमारे जो immunity power जैसे रोग प्रतिरोधक सक्ती यह हमारा increase करवाज देता है and it protects against all free radicals और जो हमारे जिंसोना side जो हमारे जिंसिंग है वो एक antioxidant के हिसाब से भी काम करता है जैसे वो हर disease के साथ यह fight करने का खियमता भी रखता है और हमारे जो जिंसिंग है यह promote करता है वीगर, vitality और जो erectile dysfunction होता है उसमें भी यह बहुती बड़ा role play करता है मतलब जो erectile dysfunction होता है उसको भी यह fight करने में यह बहुती बड़ा help करता है मतलब आपका issue, मतलब क्यों हो सकता है अगर आप इसे intake करते हो अभी अगर आपको कैसे इस product के उपर भरुस आएगा और उन्होंने एक certificate में sign भी किया है जसका नाम है GMP certified GMP certification जो है Good Manufacturing Practices के जो सारे rules है जो KFDA ने निकाला है वो rule हमारा जो मोधिगेर का will category का जो Korean Regency है इसे follow करता है इसे certification भी दिया गया यह Korean government है उनसे भी हमें इसे certification मिला है कि this is the best quality product और हमारा जो Korean Regency है आपको market में बहुत सारे जिंसिंग मिल जाएंगे बहुत सारे जिंसिंग मिल जाएंगे पर हमारा जिंसिंग क्यों खास है हमारा जो product को जो manufacture करता है इस company का नाम है Korea Pungi Ginseng Pungi जो है एक Korea यह जो जिंसिंग है कोरिया में मनता है और जो Pungi है Korea का एक जगा है और जो Pungi Ginseng का मक्का कहा जाता है Pungi Ginseng का मक्का कहा जाता है क्यों मक्का कहा जाता है Because Pungi में सबसे best Ginseng आपको मिलता है आप इस गूगल करके भी देख सकते है best Ginseng आपको Pungi में मिलता है जिसके वज़े से पूंगी जिंसिंग का मक्का भी कहा जाता है और हमारा प्रोड़क्ट उसी पूंगी से उठाया हुआ है और उसी पूंगी में हमारा प्रोड़क्ट को बनाया जाता है उसी पूंगी के जिंसिंग के स्टेम से इस प्रोड़क्ट को हमारा बनाया जाता है ज आपका जो पिसारे स्टेमिना है उसको इंक्रिस करेगा आपका जो अगर स्ट्रेस है उसका रिजिस्टन्स बनाने के लिए बहुत बड़ा हेल्प करता है और इट हेल्स वर बूस्टिंग एनर्जी आपका एनर्जी को यह बूस्ट करने के लिए help करता है and promotes vigor and vitality and enhances your physical and mental performance आपका जो physical and mental performance को भी increase करते हैं indirectly आपके काम में भी बहुत बड़ा help करते हैं आपका productivity बहुत अच्छी तरीके से ले आएगा and potential users और कैसे आप इसा intake कर सकते हो आगर मैं बताओ आप adult हो यह बच्चों को नहीं दे सकते हैं adult है जो कि 18 साल से उपर या फिर आप 15 years इस product को उनको दे सकते हो अगर adult है आपके घर में तो adult खार सकते हैं जो frequent travelers हैं जो कि बहुत ज़्यादा काम करते हैं जो sports जो खेलते हैं athletes होते हैं जो भी sports केलते हो आप इसे intake कर सकते हो इसे आपके stamina को increase करेगा हर कोई से use कर सकता है पर जिनका blood pressure हाई रहता है वो इस product को use नहीं कर सकते हो और suggested uses आप इसे कैसे खा सकते हो इसे आपको before meal लेना होगा जैसे मैं इसे अगर intake करता हो तो मैं before breakfast खाता हूँ उसके बाद शाम को या फिर डिनर से पहले मैं और एक tablet खा लेता हूँ मतलब मैं दिन में दो बार खाता हूँ और आप भी इसे दिन में दो बार खाएंगे before meal और जिसका high blood pressure आप इसे intake मत करें सबसे बटर रहेगा और अगर आपको diabetes है जैसे मैंने previous वीडियो में कहा था जहां पर मैंने all plant protein के बारे में कहा था मैं eye button में भी दे दूँँगा आप जाके उस product को भी देख सकते हो all plant protein जिसके मैंने complete वीडियो बनाया था जिसमें कहा था वो diabetes लोगों के लिए भी है और अगर आप all plant protein के साथ जिंसिंग भी अगर आप intake करते हो आपके diabetes में आपका घटाएगा नहीं या फिर बढ़ाएगा नहीं यह आपका क्या help करका maintain करने के लिए जिसे आपका body pain होता है मुझे पता है सुगर जिनका होता है और आप इसे अगर ले सकता है अगर आपको यह प्रॉडट अच्छा ना लगा और अगर मैं इस प्रॉडट के प्राइस के बारे में बता हूं आप एक नीचे में आपको एक लिंक दे दूगा और आप उसमें जाके चेक कर सकते हैं और आपको अगर इसे ओर्डर करना है उसे लिंक के माधियम से अगर आप उस लिंक को क्लिक करेंगे आप एक टाब में नहीं टाब में जाएंगे और उसमें से सब कुछ आएगा आपको वेल कैटेगरी सिलेट करके इसी प्रॉडट को ढोड़ना है और अगर आपको उसे खरीदना है आप उसमें भी बेनिफिट्स और सब कुछ देख सकते हैं अगर मेरे उपर भरोसा नहीं ह और आपका उसमें भी आप सारा देख सकते हैं और आप इसे ऑनलाइन में और कर सकते हैं जीरो डिलेवरी चार्ज आपको पड़ेगा और आपके घंवे फ्री में डिलेवरी हो जाएगा सो अज के लिए इता है था थैंक्यू बेरी मच मेरा यह पूरा वीडियो देखने के लिए और अगर आपको ऐसे मेरे वीडियो चाहिए सब्सक्राइब करते हैं मेरे इस चैनल को बिकॉस अल्टरेटिव डेज में वीडियो अप्लोड कर रहा हूं विकॉस आपको ना मंडे उसके बाद वेनेश टे साटरड़े सड़ी फ्राइड आपको तीन दिन आपको वीडियो भी मैंने बना के रखें मैं उस चैनल का लिंक वे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप जाकर चेकाउट कर सकते हैं तब तक लिए चलता हूं see ya have a good day and bye